आप लोगे काम करो फीडियो को पॉस्ट करके इस क्वेस्टन को करने की कोशिस करो, ठीक है? कॉंसेप्शन करेक्ट होंगे, मुझे बोलना को में सेक्शन में, ठीक है? तो यहाँ पर work की जो formula है, that is force into displacement, displacement को x लिख दिया, और यहाँ पर charge को आपके लिख सकते हो, i into t, क्योंकि आपको मालूम है, i is equal to q by t, ठीक है? तो यहाँ से q is equal to क्या लिखेंगे, i t, ओके, तो यहाँ से q is equal to क्या लिखेंगे, i t, ओके, तो यहाँ आपको class 10 में में मिल चुके है, यह सब easy formula है, basic charges है, ठीक है, तो यहाँ पर force की assign unit क्या है, यह याद रखना आप लोग, ठीक है, force की assign unit है, kg meter per second square, और x मतलब displacement, उसकी assign क के है, ampere, और t की assign के है, second है, ठीक है, तो अब इसे कैसे लिखेंगे, kg meter square, और second को उपर लिखेंगे, तो क्या में लिखेंगे, inverse cube, ठीक है, और ampere को उपर लिखेंगे, तो it will become a minus, clear है, तो इतना सा है answer, तो यहाँ पर, यह जो kg है, इसको आप क्या लिखोगे, dimension में, capital M, mass, फिर इहाँ पर m मतलब meter है, तो length लिखोगे, square लिखोगे, और इहाँ पर s मतलब time, ठीक है, minus 3 लिखेंगे, फिर इहाँ पर a मतलब a ही है, ठीक है, यह जो a है, this is ampere, ठीक है, तो कारेन के assignate ampere है, और dimension भी ampere है, ठीक है, लेकिन इहाँ पर mass की assign kg है, dimension के है, capital M है, ठीक है, द ठीक है, तो e option, b will be the correct answer, ठीक है, तो अगर आपको video अच्छे समझ में आ, यह question समझ में आ, तो के करना, चैनल का subscribe करना, like करना, share भी कर देना है, और आगे भी इस तरह की content आपको मिलते रहेंगे, ठीक है, thank you.